नमस्कार, मैं दीपिका being mummy चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, जिस प्रकार एक बच्चे के लिए माँ का दूध जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। अगर एक नन्हा बच्चा अपनी माँ का दूध पीता है तो उनका शारीरिक और मानसिक विकास जो है वो बहुत अच्छे से होता है। ठीक उसी तरह से अगर एक माँ जो है अपने बच्चे को अपना दूध पिलाती हैं तो उनका भी जो मानसिक और शारीरिक विकास होता है वो बहुत अच्छे से होता है। तो आज हम अपने इस वीडियो में इसी बारे में बात करने वाले हैं कि एक माँ जो अपने बच्चे को अपना दूध पिलाती हैं तो इनसे एक माँ को क्या क्या बेनिफिट्स होता है। तो चलिए अब इस वीडियो को हम डिटेल में जानते हैं। और अगर आपके लिए ये इन्फॉर्मेशन जो है कुछ नया हो और इन्फॉर्मेटिव हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर अभी तक आप being mummy फैमिली का पार्ट नहीं बनी है तो चैनल को subscribe कर लीजिए और bell icon भी ऑन कर दीजिएगा। फर्स्ट पॉइंट है माँ को आराम, यानी कि जब एक शिशु का जन्म होता है तो एक माँ की जो जिम्मेदारियाँ होती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। बच्चे का दूध पिलाना, बच्चे को नहलाना, बच्चे को मालिश करना, बच्चे को समय समय पर सुलाना, फिर बच्चे को वापस से उठाना, दूध पिलाना और घर के भी बहुत सारे काम होते हैं। तो एक माँ को जो है एक आराम जो होती है वो बहुत कम मिलती है, या बोला जाए आराम बिल्कुल भी नहीं मिलता है। तो ऐसे में अगर एक माँ अपने बच्चे को दूध पिलाती हैं तो उन्हें आराम मिल सकता है। कैसे आराम मिल सकता है? देखिए दोस्तों, माँ और बच्चे का रिलेशन ऐसा होता है ना कि अगर बच्चा ज़रा सा भी रोएगा ना तो माँ कितनी भी बिज़ी रहे अपना सारा काम जो है छोड़ करके अपने बच्चे के पास आएंगी, उनको अपनी गोद में लेंगी और अपना दूध पिलाएंगी। तो जब माँ ऐसा करती हैं कि बच्चा जब रोएगा तो दौड़ करके आएंगी और अपने बच्चे को अपने गोद में लेकर के अपना दूध पिलाएंगी, तो बच्चा भी जो है आराम से दूध पिएगा। और जिस दौरान बच्चा दूध पी रहा होगा माँ भी जो है आराम से बैठ करके अपने बच्चे को दूध पिला रही होंगी और उनका ध्यान भी जो है ना इधर उधर नहीं रहेगा, पूरा का पूरा ध्यान अपने बच्चे पर रहेगा। तो इस दौरान माँ को जो है मानसिक और शारीरिक रूप से जो है आराम मिल जाता है। अपने घर के कामों से, अपनी छोटी मोटी जो जिम्मेदारियाँ होती हैं उससे थोड़ी देर के लिए उन्हें जो है मुक्ति मिल जाती है और वो आराम कर लेती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, देखिए दोस्तों, एक दूध पिलाने वाली जो माँ होती हैं वो कई बीमारियों से भी बचती हैं अगर वो अपने बच्चे को जो है नियमित रूप से अपना दूध पिलाए तो। जैसे कि टाइप टू मधुमेह या स्तन कैंसर जो होता है, अगर एक माँ अपने बच्चे को दूध पिलाती हैं तो ये होने का खतरा जो है बहुत कम हो जाता है। डिलीवरी के बाद जो है एक माँ जो है वो मानसिक तनाव से भी होकर के गुजरती हैं, क्योंकि दोस्तों जब एक माँ माँ बनती है ना तो उनके ऊपर बहुत सारी जो नई रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो आ जाती है, तो उनके लिए थोड़ा टफ हो जाता है इन चीज़ों को मैनेज करना। तो जो इन टाइम पर जो मानसिक तनाव होता है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, जिससे कि कई बार कई औरतें जो होती हैं वो पोस्ट नेटल डिप्रेशन में चली जाती हैं। तो अगर आप इस डिप्रेशन से जो है वो बचना चाहती हैं, खुद को हेल्दी रखना चाहती हैं, तो आप अपने बच्चे को अपना दूध पिलाइए। क्योंकि दोस्तों जब आप अपने बच्चे को अपना दूध पिलाते हो ना तो एक अलग ही तरीके का मानसिक सुख मिलता है, एक अलग ही तरीके का संतुष्टि मिलता है, बहुत ही अच्छी वाली फीलिंग आती है जो कि आपको किसी भी तरीके के तनाव से दूर रखने में आपको हेल्प करता है। तो अगर आप अपने बच्चे को अपना दूध पिलाती हैं तो इस तरह की जो बीमारियां होती हैं उससे आप बच सकती हैं।
थर्ड पॉइंट जो कि बहुत ज़्यादा लेडीज़ फेस करती हैं दोस्तों, आफ्टर डिलीवरी जो है ना मोटापे की प्रॉब्लम होना बहुत ही आम बात है। बट ये मोटापा जो आफ्टर डिलीवरी वाला जो मोटापा होता है, जो पेट की चर्बी होती है, जो बढ़ा हुआ पेट होता है, वो बीमारियों को अट्रैक्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा ही हेल्पफुल होता है। तो अगर आप अपने बच्चे को अपना दूध पिलाती हैं ना, तो आपका जो डिलीवरी के बाद का जो मोटापा है, जो आपने डिलीवरी के टाइम पे जो वेट पुट ऑन कर लिया था, जो वेट बढ़ा लिया था, उसको कम करने के लिए जो है काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। क्योंकि आपका बच्चा जब आपका दूध पिएगा ना, तो आपके बॉडी में जो एक्स्ट्रा फैट जो जमा हो गया है, वो एक्स्ट्रा फैट आपके बच्चे के लिए अच्छा होता है, तो दूध के थ्रू आपके बच्चे में चला जाएगा, जो आपके बच्चे के लिए गुड फैट का काम करेगा। बट वो आपकी बॉडी को नहीं चाहिए, जिस वजह से कि आप मोटे हो गए हो, तो वो फैट आपके बच्चे में चला जाता है, जिससे कि बच्चा हेल्दी होता है और आपका मोटापा जो है वो बिल्कुल नहीं बढ़ता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि अगर आप अपने बच्चे को अपना दूध पिलाती हैं तो जो आपका गर्भाशय है उसको सही करने में ये आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। जो उनका पहले का आकार था उसमें ये लाने में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। सेकंड कि अगर आप अपने बच्चे को अपना दूध पिलाती हैं तो आपका जो दोबारा प्रेग्नेंट होने का चांसेस होता है उसमें भी जो है वो कमी आती है, जब आपका बच्चा आपका दूध पी रहा होता है उस टाइम पर। दोस्तों last but not the least, अपने बच्चे को जब भी आप अपना दूध पिलाती हैं ना, तो आपका और आपके बच्चे का जो एक बॉन्डिंग होता है ना, वो एक बहुत ही प्यारे तरीके से कनेक्ट हो जाता है। एक माँ और बच्चे का रिश्ता ही ऐसा होता है, उनकी बॉन्डिंग ही ऐसी होती है कि आप उसको कुछ भी वर्ड्स दे दो, आप एक्सप्लेन ही नहीं कर पाओगे। एक माँ और बच्चे का रिश्ता ही ऐसा होता है। तो अगर आप अपने बच्चे के साथ अपना भावनात्मक जो रिश्ता होता है, जो इमोशनल बॉन्डिंग होता है, उसे और भी ज़्यादा मजबूत करना चाहती हैं और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना चाहती हैं, तो आप अपने बच्चे को अपना दूध पिलाइए। ये सिर्फ आपके बच्चे को ही नहीं, आपको भी बेनिफिट्स देता है। प्लस आपका जो एक रिलेशन होता है अपने बच्चे के साथ, इसको भी स्ट्रॉन्ग करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। तो अगर आप एक माँ बनी हैं या आप जो है एक माँ बनने वाली हैं, एक नन्हे बच्चे को जन्म देने वाली हैं, तो इस बात को ज़रूर ध्यान रखिएगा कि आप अपने बच्चे को जो स्टार्टिंग का सिक्स मंथ होता है, इसमें सिर्फ और सिर्फ अपना दूध पिलाइएगा। इससे आपका बच्चा भी काफ़ी हेल्दी रहेगा और आप भी हेल्दी रहेंगी। और अगर आपके लिए वीडियो जो है इन्फॉर्मेटिव हो, आपने इस वीडियो से कुछ नया सीखा हो, तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चाहती हो कि ये इन्फॉर्मेशन आपके फ्रेंड्स और फैमिली में जिनके यहाँ की नया मेहमान आया हुआ है उनके साथ इस इन्फॉर्मेशन को शेयर करना चाहिए, उनके लिए इन्फॉर्मेशन जो है बिल्कुल सही रहेगा, तो प्लीज़ इस वीडियो को उनके साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर अभी तक आप being mummy फैमिली का पार्ट नहीं बनी है तो इंतज़ार मत कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम यहाँ पर इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन जो होते हैं हमेशा लेकर के आते रहते हैं। और साथ ही जो bell icon है उसे भी हिट कर दीजिएगा।